हेलो एवरीवन, आप सभी का आपके अपने चैनल Shara's Tutorial पे बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं class 10 के बच्चों के लिए वैचित्र्यमय असम से तिवा का क्वेश्चन आंसर्स लेकर के आई हूँ। और जैसा कि आप लोगों को मैं बता दूँ कि इस बार आप लोगों का Syllabus हंड्रेड, हंड्रेड परसेंट ही रहने वाला है, आ, क्योंकि कोविड का तो कुछ ऐसा आ, मतलब सिचुएशन दिख नहीं रहा है जिसकी वजह से Syllabus रिड्यूस किया जाए, ठीक है। और आप लोगों का जो फाइनल Syllabus है मैं अपलोड कर दूंगी कि क्या इस ईयर आप लोगों को पढ़ना है। बेसिकली इस मंथ के बारे में बात करें तो इस मंथ में आप लोगों को वैचित्र्यमय असम से तिवा करना है और आप लोगों का मेन बुक, जो मेन बुक है उसमें से आपको पदयुग्म करना है और आई थिंक अमीर खुसरो, ठीक है, अमीर खुसरो करना है, ठीक है। सो पदयुग्म का तो आप लोगों का एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है, क्वेश्चन आंसर्स भी मैंने डाला हुआ है चैनल पे, बट फिर भी मैं एक बार वापस से डाल दूंगी। सो आप लोग वेट कीजिए, जल्दी आप लोगों को वीडियोस देखने को मिलेंगे, ठीक है। चैनल के साथ जुड़े रहिए क्योंकि अपकमिंग डेज़ में डेफिनेटली आप लोगों का प्रिपरेशन मैं अच्छे तरीके से करवाऊंगी, ठीक है। तो चलिए देखते हैं तिवा का क्वेश्चन आंसर्स। यहाँ पे देखिए पहला क्वेश्चन है, क्वेश्चन मैंने नहीं लिखा, वो आप बुक से लिख लेना कि भाषाई तौर पर तिवा लोग किस समुदाय से संबंधित है, ठीक है। तो भाषाई तौर पर तिवा लोग इंडो चीन के अंतर्गत तिब्बती बर्मी भाषा परिवार के बोरो समुदाय से संबंधित है, ठीक है। अगर सिर्फ वन मार्क्स का आता है तो आप बस इतना लिखोगे कि भाषाई तौर पर तिवा लोग बोरो समुदाय से संबंधित है, ठीक है। समुदाय ही पूछा है तो कौन से समुदाय से संबंधित है, बोरो से। बट अगर टू मार्क्स का क्वेश्चन रहता है तो ये पूरा लिखने से ठीक रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि तिवा लोगों के उत्सव पर्व में इस्तेमाल किए गए विभिन्न वाद्य यंत्र क्या-क्या है, ठीक है। तो तिवा लोगों के उत्सव पर्व में इस्तेमाल किए गए विभिन्न वाद्य यंत्रों के नाम इस प्रकार है, जैसे कि ख्राम, ख्राम को क्या बोलते हैं, ढोल, ढोल बार, ठीक है। ख्राम खुजूरा, ख्राम पांथाई, दुमदिंग, दगड़, पाती ढोल आदि, ठीक है। फिर चमड़े के वाद्य, वाद्य, फिर वाफांग ख्राम, फिर थक थर रक वॉटेवर क्या क्या नाम है, पानसी, थोरांग, भैंस के सींग के पेपा, मोहरी, थालांग, ताल आदि, ठीक है। तो इतना ज़्यादा कुछ लिखने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग ये सब क्या करोगे कि अकॉर्डिंग टू मार्क्स, ठीक है, आप लोगों के क्वेश्चन में कितना मार्क्स है उसके अकॉर्डिंग तीन चार का नाम आप लोग लिख दोगे, ठीक है। टू मार्क्स का है तो इतना लिख दोगे तो चलेगा, वन मार्क्स का है तो तीन, तीन ऐसे तीन करके लिख देना, आदि लगा देना पीछे, बस हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अ, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तिवा समाज में जेला किसे कहते हैं, ठीक है। तो इसका देखिए जेला समझने के लिए उससे आगे उसके कुछ कुछ पॉइंट्स को समझना ज़रूरी है, ठीक है।
यहाँ पे देखिए आंसर, मूल रूप से मातृसूत्रीय अवस्था से उत्पन्न तिवा समाज की बुनावट परिवार से शुरू होती है, ठीक है। जो तिवा समाज की जो बुनावट है वो किससे शुरू होती है? परिवार से होती है, ठीक है। दो से अधिक लोग मिलकर एक महारी, ठीक है, और एक महारी मिलकर एक कुल या खूंटा और कई कुल मिलकर एक खेल तथा कई खेल मिलकर एक गांव बनाते हैं। मतलब कि जो तिवा समाज है उसकी बुनावट किससे होती है? परिवार से होती है, ठीक है। दो से अधिक लोग मिलकर क्या बनाते हैं? एक महारी बनाते हैं, ठीक है। और कई महारी मिलकर, मतलब कई लोग मिलकर क्या बनाते हैं? एक कुल बनाते हैं या उसको खूंटा भी बोलते हैं, ठीक है। और कई कुल मिलकर क्या बनता है? एक खेल बनता है, ठीक है। और कई मतलब कुल, बहुत सारे कुल मिलकर के खेल बनते हैं, ठीक है। और बहुत सारे जब खेल मिलेंगे तब वो क्या बनेगा? एक गांव का रूप देगा, ठीक है। इसी अतः इस प्रकार कई कुल से मिलकर बने एक खेल के प्रशासनिक और सामाजिक मुखिया को मैदानी इलाके में जेला कहा जाता है, ठीक है। तो सपोज़ आप लोगों को अगर वन मार्क्स का है तो आप लोग यहाँ से भी लिखोगे कि कई कुल से मिलकर बने एक खेल के प्रशासनिक और सामाजिक मुखिया को मैदानी इलाके में जेला कहा जाता है, ठीक है। बट यहाँ पे देखिए ये जो वन मार्क्स के लिए इतना ठीक है, अगर थ्री मार्क्स का आ रहा है, टू मार्क्स का आ रहा है तो ये थोड़ा सा आप इसमें से बना करके लिख सकते हैं, अदरवाइज़ इतना भी लिखोगे तो भी चलेगा, ठीक है। और टेन मार्क्स का है तो देखिए बेसिकली आप लोगों का इस बार का भी हमें Syllabus पता नहीं चला है, ठीक है। Syllabus जब मैं डिस्कस करूँगी तब मैं बता दूँगी कि किस टाइप का आएगा। लास्ट कोविड के वजह से क्या हुआ था कि एनी टू करना था, ठीक है। तो एनी टू जब दे देते हैं कि एनी टू करना है तो उसका क्वेश्चन पैटर्न ही चेंज हो जाता है, ठीक है। बट इस ईयर तो आई डोंट थिंक सो कि कोरोना के वजह से रिड्यूस होने वाला है, क्योंकि कोरोना अभी इतना आ, मतलब वैसे परिस्थिति नहीं है कोरोना की अभी, ठीक है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सो, इस बार आप लोग एक्सपेक्ट कीजिए ही कि पूरा हंड्रेड परसेंट Syllabus आप लोगों को करना पड़ेगा। सो, स्टार्टिंग से ही आप लोग लग जाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है तिवा लोगों के कुछ उत्सवों के नाम लिखे, ठीक है। तो तिवा लोगों के कुछ उत्सवों के नाम इस प्रकार है: वानसुआ, स्रग, थांगली, मुइनारी, कांठी, लखान, जोनबिल मेला, बोहाग बिहू आदि, ठीक है। इसके बाद है हमारा फूलगुड़ी का धेवा क्या है, ठीक है। तो असम के प्रथम कृषक विद्रोह का नाम फूलगुड़ी का धेवा है, ठीक है, जिसे जन्म तिवा लोगों ने दिया था, दिया तथा उसका उसका नेतृत्व भी तिवा लोगों ने किया था, ठीक है। मतलब कि जो फूलगुड़ी का धेवा है वो क्या है, असम का पहला कृषक विद्रोह है और इस विद्रोह का जो शुरुआत किया था वो किसने किया था, तिवा लोगों ने ही किया था, ठीक है।
उसके बाद है हमारा संक्षेप में लिखिए इंद्र सिंह देवरी दिया है और बलाई राम सेनापति दिया है, ठीक है। तो इसका थोड़ा सा बड़ा होगा क्योंकि ये आंसर, ये क्वेश्चन संक्षेप में आप लोगों का फोर मार्क्स का आता है। शॉर्ट नोट लिखने के लिए ये थ्री मार्क्स या फोर मार्क्स का, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए तिवा जनजाति के बीच जातीय चेतना जागृत, ये इंद्र सिंह देवरी का है। जागृत करने वाले इंद्र सिंह देवरी का जन्म सन 1932 में पश्चिम कार्बी आंगलोंग जिले के रंगखेपार गांव में हुआ था। सन उन्नीस सौ उनचास वे भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी में शामिल हुए। पार्टी में रहते हुए उन्होंने सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े तिवा लोगों को मदद सॉरी की मदद करने लगे। उन्होंने सन 1960 में तिवासा मिशन नामक एक सामाजिक संगठन की स्थापना की, जिसका मकसद था तिवा लोगों के बीच फैले अंधविश्वासों को मिटाकर शिक्षा का प्रचार कर तिवा समाज को आधुनिक समाज के साथ परिचय कराना, ठीक है। सन 1967 में इंद्र सिंह देवरी के नेतृत्व में तिवा जाति के उन्नयन के लिए उन्नयन सॉरी उन्नयन के लिए लालुंग दरबार नामक एक और संगठन की स्थापना की गई, ठीक है, की गई थी। उन्होंने तिवा साहित्य संस्कृति को भी समृद्ध बनाया। उनके लिखे गीत तिवा तामिसा को तिवा जातीय संगीत का दर्जा मिला है। वे तिवा जातीय जीवन के अग्रदूत थे। वे लगातार संगठन, समाज सुधारक, लेखक, गीतकार, संगीतकार और कुशल राजनेता थे। इसीलिए पहाड़ के तिवा लोग उनकी जाति के उनको जाति के पिता कहकर संबोधित करते थे। उनका देहांत 20 अगस्त उन्नीस सौ नाइनटीन नाइन्टी फोर को हो गया, ठीक है। सो ये इंद्र सिंह देवरी के बारे में बुक से मैंने शॉर्ट नोट निकाल के दिया है आप लोगों को। अगर आप लोगों को इसमें भी शॉर्ट करना है तो वो आप लोग मिला के देख लेना, ठीक है। इसके बाद देखिए बलाई राम सेनापति, ठीक है। बलाई राम सेनापति के बारे में देखिए। बलाई राम सेनापति असम के साहित्य संस्कृति जगत के प्रतिष्ठित लेखक एवं संस्कृति के साधक थे। उनका जन्म 3 मार्च 1931 को नागांव जिले के ऐतिहासिक बारपुजिया गांव में हुआ था। उनके पिता का नाम बरागराम सेनापति और माता का नाम पद्मेश्वरी बरदेले था, ठीक है। इसके बाद तिवा जनगोष्ठी की स्वकीय संस्कृति की धरोहर को बचाने के लिए उन्होंने तिवा क्रिस्टी संस्था की स्थापना में अहम भूमिका निभाई थी। उन्होंने तिवा लोकगीत की स्वर लिपि और तैयार की थी। तिवा भाषा की प्रतिष्ठता प्रतिष्ठा के लिए उन्होंने विशेष पहल की थी। वर्ष 2000 में उनको तिवा मान माथनलाई तखा यानी तिवा साहित्य सभा का अध्यक्ष चुना गया था। साहित्य के क्षेत्र में विशेष योगदान के लिए उनको 1991 में असम सरकार की तरफ से साहित्यिक पेंशन दी गई, ठीक है।
इसके बाद है उनके लिखे गीतों का प्रसारण आकाशवाणी गुवाहाटी एवं नौगांव केंद्रों से हुआ। इस महान व्यक्तित्व का देहांत 11 मई 2014 को हो गया, ठीक है। सो ये था हमारा बलाईराम सेनापति के बारे में। सो शॉर्ट नोट आप लोग एक्सपेक्ट ही कीजिए कि थोड़ा ज़्यादा मार्क्स का ही आएगा। और इवन मतलब ये भी थोड़ा समझ लीजिए कि अगर आ, कम मार्क्स का आता है तो इतना ज़्यादा नहीं लिखना है, ज़्यादा मार्क्स का आता है तो ज़्यादा लिखना है, ठीक है। सो, इसके अलावा आप लोगों को कुछ भी हेल्प चाहिए तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।